नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम दो रंग का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे, जिसे आप जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ cardigan में, jacket में, कोटी में या फिर बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें आठ नंबर में फंदे चाहिए, तो मैंने पंद्रह फंदे डाल रखे हैं और दो लाइन का बॉर्डर बना लिया है और दो लाइन का बॉर्डर बना लिया है। और दो लाइन का बॉर्डर बनाने के बाद हम अपना दूसरा कलर अटैच करेंगे। यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हों तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि ये डिज़ाइन सामने की तरफ से पड़ता है। तो अपना दूसरा कलर अटैच करने के बाद पहले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। अब ऊन को आगे करेंगे और अगले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और नेक्स्ट फंदे को हमें सीधा बुनना है। ऊन हमारा हमारी तरफ ही रहेगा, यानी सिलाई में ऐसे ऊपर की तरफ से ले जाएंगे और अगले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, अगला फंदा हमें सीधा बुनना है, ऊन हमारा हमारी तरफ ही रहेगा। ऊन को घुमाते हुए अगले फंदे को सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, ऊन हमारा हमारी तरफ रहेगा, अगला फंदा सीधा बुनना है, ऊन सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और अगले फंदे को सीधा बुनेंगे। ऊन अपनी ओर, अगला फंदा स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनना है, ऊन अपनी ओर, अगला फंदा स्लिप करना है, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनना है, ऊन को सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे और सीधा बुनेंगे। लास्ट फंदा सीधा। इस तरह हमने अपना पहला लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये है डिज़ाइन का दूसरा लाइन। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और अब इन दोनों फंदों को हमें स्लिप करना है, एक और दो। ऊन हमारा हमारी तरफ ही रहेगा। ऊन को अब ऊपर से ऐसे घुमाते हुए ले जाएंगे, ऊन को अपनी तरफ लाएंगे और अगले फंदे को देखिए ये उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। नेक्स्ट हमें दो फंदों को स्लिप करना है, इस धागे को और इस फंदे को, दोनों को हम स्लिप करेंगे यानी दाहिनी सिलाई पे ले लेंगे। ऊन हमारा हमारी तरफ है, घुमाते हुए सिलाई के ऊपर से ले आएंगे और अगले फंदे को उल्टा बुनेंगे।
स्लिप करेंगे, उनको घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा। दो फंदों को स्लिप करेंगे, एक दो, उनको सिलाई के ऊपर से घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाएंगे और अगले फंदे को उल्टा बुन लेंगे। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा उल्टा बुनना है, एक फंदा स्लिप करना है, ऊन हमारा हमारी तरफ रहेगा, ऊपर से घुमाते हुए हम ले जाएंगे। देखिए दो फंदा, इसको स्लिप करेंगे, ऊपर से ऐसे घुमाते हुए ले जाएंगे, अगले फंदे को उल्टा बुन लेंगे। स्लिप किया, घुमा के आगे लाए, उल्टा बुना, दूसरा लाइन हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम वापस आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिज़ाइन का तीसरा लाइन है। तो पहले फंदा स्लिप करेंगे, उनको अपनी तरफ लाएंगे। अब की हमें तीन फंदों को स्लिप करना है, एक दो और ये तीन। तीनों फंदों को हम दाहिनी सिलाई में ले लेंगे, उनको हमारी तरफ है, वापस घुमाते हुए हमें देखिए अगले फंदे को हमें सीधा बुनना है, उन ऐसे ऊपर की तरफ से जाएगा, अगले फंदे को सीधा बुनेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदों को स्लिप करेंगे, दो हमारे दूसरे कलर का धागा और एक फंदा, तीनों को हम दाहिनी सिलाई में लेंगे, अगले फंदे को सीधा बुनना है, उनको ऐसे ऊपर की तरफ से घुमाते हुए ले जाएंगे, अगले फंदे को सीधा बुनेंगे, उन वापस हमारा हमारी तरफ आ जाएगा। तीनों फंदों को स्लिप करेंगे, अगले फंदे को सीधा बुनना है, उन सिलाई के ऊपर से ले जाते हुए अगले फंदे को सीधा बुनेंगे। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। उन अपनी तरफ तीनों फंदों को स्लिप किया, अगला फंदा सीधा, उन अपनी तरफ तीनों फंदों को स्लिप किया, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा। नेक्स्ट हम अब रॉन्ग साइड में आ गए। ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है। पहले फंदे को स्लिप करेंगे। अब की हमें देखिए चार फंदों को स्लिप करना है, एक दो तीन और ये फंदा है। इन चारों को हम दाहिनी सिलाई में ले लेंगे, ऊन हमारा हमारी तरफ है, घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाएंगे और अगले फंदे को देखिए उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब फिर ऊन हमारा हमारी तरफ है, चार फंदों को हम स्लिप करेंगे, एक दो तीन और ये फंदा चार। अब ऊन देखिए हमारी तरफ है, घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगले फंदे को हमें उल्टा बुन लेना है।
स्लिप किया, घुमाते हुए आगे लाए और अगला फंदा उल्टा। उन को घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाए, स्लिप किया, अगला फंदा उल्टा। इसी तरह करते हुए हमको इसी तरह करते हुए हम सभी फंदे बुन लेंगे। स्लिप करेंगे, उनको घुमाते हुए वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा। स्लिप करेंगे, चारों फंदों को स्लिप करेंगे, उनको घुमाते हुए अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा। तो इस तरह ये चौथा लाइन हमारा कंप्लीट होता है। अब हम वापस आ जाते हैं सामने की तरफ। पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब उनको अपनी तरफ करेंगे और पांच फंदों को हम एक साथ लेते हुए उल्टा बुनेंगे। ये, ये चार हमारे धागे दूसरे कलर के और एक ये फंदा है। इन पांचों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए एक कर लेंगे। ये हमारा फिर से पाँच से एक हो गया। अगला फंदा सीधा, उनको अपनी तरफ करेंगे और इन पांचों फंदों को हमें एक करना है। एक, दो, तीन और ये फंदा चार। इन चार दूसरे कलर के धागे और एक फंदा पाँच, इन पांचों को हमें पाँच का एक करना है। उन दूसरी तरफ अगला फंदा सीधा, उन अपनी ओर किया। देखिए इन पांच फंदों को और एक पांचों फंदों को हमें एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेना है। उनको दूसरी तरफ करेंगे, अगला फंदा सीधा दिखाई दे रहा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। उन अपनी तरफ देखिए चार ये दूसरे कलर के धागे और एक फंदा, इन पांचों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए एक कर लेंगे। अगला फंदा सीधा। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह करने से देखिए ये सीधा वाला फंदा जो है वो उभर के आएगा, इसे फूला फूला सा दिखाई देगा। पाँच का एक किया, उन दूसरी ओर अगला फंदा सीधा, उल्टा बुनते हुए पाँच का एक, देखिए सीधा फंदा उभर के आ रहा है, उल्टा बुनते हुए पाँच का एक, अगला फंदा सीधा। तो हमारा ये पांचवा लाइन कंप्लीट होता है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये डिज़ाइन का छठा लाइन है। तो छठे लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। छठे लाइन में उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
सातवीं लाइन और सामने से। अब हम अपने दूसरे कलर के ऊन से बुनेंगे। पहला फंदा सीधा, एक और फंदा सीधा बुनेंगे। और अब देखिए ये जो सीधा फंदा है इस पर हमारा डिज़ाइन बनेगा, तो ऊन अपनी ओर करेंगे और इस सीधे फंदे को अब हम स्लिप करेंगे। ऊन हमारा हमारी तरफ है और अगला फंदा जो उल्टा दिखाई दे रहा है उसको अब हम सीधा बुनेंगे। तो ऊन ऊपर से ले जाते हुए अगला फंदा सीधा, ऊन अपनी ओर करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, देखिए सीधा वाला फंदा है इसे हम स्लिप करेंगे। तो इसे स्लिप किया, ऊन हमारा हमारी तरफ है, अगला फंदा ऊपर से ऊन ले जाते हुए सीधा, ऊन अपनी ओर, सीधा वाले फंदे को हम स्लिप करेंगे और देखिए इसी पर अब डिज़ाइन बनेगा। सीधे वाले फंदे को स्लिप करेंगे और उल्टे वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे। ऊन अपनी ओर, सीधे वाले फंदे को स्लिप किया, उल्टा वाला फंदा सीधा। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। और लास्ट के दोनों फंदे देखिए सीधा बुन लेंगे। लास्ट फंदा है स्टिच, इसे भी हम सीधा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। यह हम ये हमारे डिज़ाइन का आठवां लाइन है। तो पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, अगला फंदा देखिए उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब हम दो फंदों को स्लिप करेंगे, चढ़ाया हुआ फंदा देखिए ये ऊन धागा और ये फंदा दोनों को हम स्लिप करेंगे, ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा, फिर स्लिप करेंगे, ऊन चढ़ाकर वापस अपनी ओर लाएंगे, अगला फंदा उल्टा। ये दोनों धागों को स्लिप करेंगे, ऊन को चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं तो इन दोनों को हम उल्टा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिज़ाइन का नाइन्थ रो है। तो पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, अगला फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब उनको अपनी ओर लाएंगे और इन तीनों फंदों को, दो और तीन, तीनों फंदों को स्लिप करेंगे और ऊन हमारी तरफ है, ऐसे ऊन चढ़ाते हुए सिलाई के ऊपर से ले जाएंगे, अगला फंदा सीधा। अब की हमें तीन तीन फंदों को स्लिप करना है और सीधे वाले फंदे को जाली देते हुए सीधा बुनना है। ऊन अपनी तरफ, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा, ऊन अपनी तरफ, तीन फंदों को स्लिप किया, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट में देखिए दो फंदे हैं तो इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये हमारे डिज़ाइन का दसवां लाइन है। तो पहला फंदा स्लिप किया, अगला फंदा उल्टा बुनेंगे।
अब देखिए तीन फंदे और एक चारों को हम स्लिप करेंगे, उनको चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे। अगला फंदा देखिए उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे, स्लिप करेंगे, ऊन चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, उल्टा बुनेंगे, स्लिप किया, ऊन चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाए, अगला फंदा उल्टा। इसी तरह सब स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करते जाएंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे। ऊन हमारा हमेशा अपनी तरफ ही रहेगा। लास्ट फंदा उल्टा। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिज़ाइन का ग्यारहवां लाइन है। तो पहले फंदे को स्लिप करेंगे, अगला फंदा देखिए सीधा है, इसे सीधा बुनेंगे। अब ऊन अपनी ओर करेंगे और सभी स्लिप किए हुए फंदे चार, देखिए दूसरे कलर के फंदे और एक फंदा, इन पांचों को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुन लेंगे। देखिए उल्टा बुनने से ये ढीला हो जाएगा। अगला फंदा सीधा, फिर सभी ये स्लिप किए हुए फंदे को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए एक कर लेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा, देखिए ऐसे उभार आता चला जाएगा। उन अपनी ओर पांचों फंदों को स्लिप करेंगे, पांचों फंदों को एक साथ लेके उल्टा बुनेंगे, अगला फंदा सीधा। उन अपनी ओर पांचों फंदों को एक साथ लिया, उल्टा बुना, उन दूसरी ओर अगला फंदा सीधा। इसी तरह एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, पांचों को एक साथ लिया, उल्टा बुना, उन दूसरी ओर अगला फंदा सीधा। इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। और अब ये हमारा बारहवां लाइन है और रॉन्ग साइड, तो बारहवें लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। बारहवें लाइन में पूरी सिलाई हम उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट होता है। बारह लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। इसी तरह छः छः लाइन का हम डिज़ाइन बनाएंगे और छः लाइन बाद दूसरा कलर हम लगाएंगे, तो ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। एक रंग से छः लाइन, फिर दूसरे रंग से छः लाइन। देखिए पीछे की तरफ से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और आगे की तरफ से ऐसा। हम चाहें तो इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड कितना खूबसूरत डिज़ाइन है। यदि आपको ये मेरा डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.